और अब एक ऐसी खबर जिसका फायदा एक साथ साढ़े छह करोड़ लोगों को होगा।
EPS 95 के जो लोग हैं सर, उनको सात सौ रुपया भी आज नहीं मिलता, उनको हक का पैसा है सर, फिर वो कहाँ गया? सरकार के पास ही तो पड़ा था, विश्वास के नाते उन्होंने EPS 95 लोगों ने दिया था, उसका क्या हुआ सर? और इतना रेलवे का अच्छा बोलते हैं ये, आपको पता है सर, ये जो सीनियर सिटीजन है इस देश के, सब सीनियर सिटीजन का जो कंसेशन था वो कोविड के टाइम में बंद किया था, आज तक चालू नहीं हो रहा है। तो ना पेंशन उनको मिल रहा है, ना उनको ये रेलवे का बेनिफिट्स मिल रहा है।
दूसरी बात मैं कहना चाहता हूँ, एमपी एमएलए को चार चार पेंशन मिलती है, कहाँ से पैसा आता है? उन्होंने कोई कंट्रीब्यूशन किया? धेले का कंट्रीब्यूशन नहीं है। वृद्धापकाल की पेंशन में पेंशन के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन वृद्धापकाल की पेंशन में किसी का कंट्रीब्यूशन है? पुलिस के कुत्तों को पेंशन है, वो कंट्रीब्यूशन करते हैं। पेड़ों को पेंशन शुरू हो गई है, वो कंट्रीब्यूशन करते हैं। तो ये क्या मजाक है भाई? जिस देश के वृद्ध ने पैसा जमा किया, हिसाब तो करो, हिसाब भी नहीं करोगे और बोलोगे ऐसे ही मरोगे, ऐसे नहीं चलेगा। ये हमारी जिंदगी एक बार है, ये मेरा भी देश है, मेरे बाप का देश है, और ये देश बनाने में मेरे बाप का भी श्रम है, मेरा भी श्रम है, और इसीलिए हम चाह।
EPS 95 pension धारकों की पेंशन को लेकर बड़ी खबर, साथ ही ईपीएफ इंटरेस्ट रेट हाइक को लेकर भी अभी अभी की बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। करीब यानी कि सात करोड़ लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी है। पीएफ पर बढ़ गया आपका इतना ब्याज, जानिए आपकी डिटेल पीएफ को लेकर बहुत बड़ी यानी कि खुशखबरी जारी हो चुकी है। जो पीएफ खाता धारक है उनके लिए उनके पीएफ की जो ब्याज दर है वो अब बढ़ चुकी है, तो आपको कितनी मिलेगी अगर आप एक पीएफ के खाता धारक है या फिर EPS 95 pension धारक है या फिर आप ईपीएफओ के सब्सक्राइबर है, तो यह जानकारी आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। साथ ही नए संसद भवन से पेंशन पर एक नया भी ऐलान जारी हो चुका है और फाइनली सीबीटी की मीटिंग में इस फैसले को लेकर फाइनली फैसला लिया जा चुका है। तो क्या आपकी पेंशन को लेकर सीबीटी की बैठक में फैसला हुआ है और EPS 95 pension को मिला उनका असली हक? अगर आप एक EPS 95 pension धारक है या फिर ईपीएफओ के सब्सक्राइबर है तो इस वीडियो को आखिर तक पूरा ध्यान से देखते रहेगा, जानकारी आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो क्या आपकी अब पेंशन ईपीएस में बढ़ोतरी होगी और ब्याज दर में कितनी बढ़ोतरी होगी और इसका फायदा किन पेंशन धारकों को मिलेगा और कब से आपको ये फायदा है वो आपकी पेंशन के साथ लागू होने वाला है जिसके बाद आपको मिलेगा, इसके बारे में कंप्लीट विस्तार से डिटेल से जानकारी देंगे। साथ ही जो EPS 95 pension धारक है उनको पेंशन है जो पाँच हज़ार रुपये की पेंशन किनको मिलेगी और सात हज़ार पाँच सौ रुपये की पेंशन किन पेंशन धारकों को मिलेगी और नौ हज़ार प्लस जो डीए की पेंशन है वो किन पेंशन धारकों को मिलेगी। तो इसको लेकर सीबीटी की मीटिंग में बहुत बड़ा एक फाइनली फैसला लिया गया है और सभी पेंशनधारक के उनके हक में फैसला हुआ है। तो ये फैसला क्या होने वाला है जिसका फायदा क्या आपको मिलेगा। ईपीएस के जो पेंशन धारक है जिससे बड़ी खुशखबरी का जो काफ़ी लंबे समय से इंतजार कर रहे थे तो वो खुशखबरी आपके लिए जारी हो चुकी है। इस तरह की बहुत बड़ी अपडेट आई है, उनको भी जानेंगे। और साथ ही जो अभी अभी दस मिनट पहले की बड़ी घोषणा हो चुकी है कि पीएम मोदी ने आपकी पेंशन को लेकर आदेश जारी किया, जिसके बाद ये सीबीटी की मीटिंग में फाइनली जो तीन अलग अलग जो पेंशन को लेकर लिमिट बताई जा रही है पाँच हज़ार, सात हज़ार पाँच सौ रुपये और नौ हज़ार रुपये की, इनमें से आपको कौन सी पेंशन मिलेगी।
और साथ में अन्य कौन कौन सी सुविधाएँ देखने को मिलेगी, तो इसके बारे में डिटेल से जानने के लिए वीडियो में आप अंत तक बने रहेगा, सारी जानकारी बताएँगे। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि जो लाखों पेंशनर्स है उनके लिए पहली बड़ी खबर आ चुकी है। ईपीएफओ का एक सर्कुलर जारी हुआ है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने कहा है कि अब आपको अपनी पेंशन के लिए लंबा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। पेंशन की राशि अंतिम माह की तिथि को सभी के खातों में ट्रांसफर कर दी जाएगी। कहा गया है कि कर्मचारी पेंशन योजना की पेंशन की जो राशि होती है वो माह के अंतिम कार्य दिवस पर हस्तांतरित आपके खातों में की जाती है। कई बार पेंशन भोगी को छुट्टी या अन्य किन्हीं कारणों से लंबा इंतजार भी करना पड़ता है। तो सर्कुलर में यह जानकारी दी गई है। तो कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ ने सर्कुलर में कहा है कि उपरोक्त जो निर्देश जारी किए गए उनकी कड़ाई से अनुपालना के मद्देनजर सभी कार्यालय को सूचित किया जाता है कि वे अपने जो क्षेत्र अधिकार के तहत जो कर्मचारी पेंशन योजना की पेंशन वितरण करने वाले जो बैंक है उनको आवश्यक दिशा निर्देश जारी करें ताकि उपरोक्त जो दिशा निर्देश है उनका उचित क्रियान्वयन सुनिश्चित किया जा सके। तो इस तरह की जो आपकी ईपीएस पेंशन और ईपीएफओ के द्वारा पेंशन को लेकर एक सर्कुलर जारी किया गया है। साथ ही ये निर्देश भी जारी किया गया है कि कर्मचारी भविष्य निधि पेंशन भोगी के खाते में पैसा ट्रांसफर होने के दो दिन पहले ये राशि बैंक को दी जाए ताकि सभी काम सुचारू रूप से चल सके। आपको बता दें कि ईपीएफ खाता धारक है इस पेंशन के लिए पात्र माने जाते हैं। आपको बता दें कि ईपीएस उन सभी कर्मचारियों के लिए जरूरी है जिनका वेतन और डीए पंद्रह हजार रुपये से कम या उसके यानी कि कम है, तो ईपीएफ द्वारा कर्मचारी पेंशन योजना का लाभ आपको दिया जाता है। तब जानते हैं कि आखिरी पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर सीबीटी की बैठक में क्या फैसला लिया गया, जिसके बाद अब आपको पेंशन कितनी मिलेगी, पाँच हज़ार रुपये, सात हज़ार पाँच सौ रुपये या फिर नौ हज़ार रुपये की पेंशन आपको मिलेगी। उसके बाद में जो पीएफ की इंटरेस्ट रेट को लेकर बड़ा यानी कि अपडेट मिला है कि आपकी पीएफ इंटरेस्ट रेट है वो बढ़ चुकी है, तो कितना अब आपको पीएफ का ब्याज मिलेगा। लाखों कर्मचारियों के लिए बड़ी खुशखबरी पेंशन में हो सकती है आठ हज़ार पाँच सौ रुपये तक की बढ़ोतरी तो होने वाली अपडेट बताई जा रही है कि आपकी पेंशन में इतनी बढ़ोतरी हो सकती है। आइए इससे जुड़ी लेटेस्ट अपडेट क्या है तो देश के निजी क्षेत्र में जो काम करने वाले लाखों कर्मचारी हैं उनके लिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले से उनकी पेंशन में कम से कम आठ हज़ार पाँच सौ रुपये तक की बढ़ोतरी हो सकती है। तो कर्मचारी भविष्य निधि ईपीएफ ने प्राइवेट सेक्टर में जो काम करने वाले लाखों कर्मचारी हैं उनके मूल वेतन पर जो पंद्रह हज़ार रुपये का कैप लगा रखा है और इसी के आधार पर पेंशन की जो पेंशन की गणना की जाती है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ये कैप हटाया जाएगा और पेंशन की गणना पंद्रह हज़ार रुपये की बजाय बीस हज़ार रुपये पर की जाएगी। यानी कि आपका सैलरी पंद्रह हज़ार रुपये से बढ़ा करके बीस हज़ार रुपये किया जा सकता है। अगर ऐसा होता है तो कर्मचारी की मासिक पेंशन में कम से कम आठ हज़ार पाँच सौ रुपये तक की बढ़ोतरी आपको देखने को मिलेगी। तो इस तरह की अपडेट आ रही है और ईपीएफ ने जो पंद्रह हज़ार रुपये का कैप लगा रखा है और इसी के आधार पर आपकी वर्तमान में पेंशन की गणना की जाती है। हालाँकि इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई भी चल रही है। अगर सुप्रीम कोर्ट वेतन की सीमा को खत्म करता है तो पीएफ का कैलकुलेशन उच्चतम ब्रैकेट पर भी किया जा सकता है, यानी कि मूल वेतन पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक होने पर पीएफ का पैसा भी उच्च स्तर पर काटा जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से कर्मचारियों को कई गुना ज़्यादा ईपीएस पेंशन है वो देखने को मिलेगी। तो कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के लिए ब्याज दर में बढ़ोतरी का ऐलान कर दिया है। अब कर्मचारियों को पिछले साल की तुलना में ज़्यादा ब्याज दिया जाएगा। यानी कि आपको बता दें कि आपकी पेंशन है जो उसमें ईपीएफओ ने ऐलान किया है, जिसके बाद ब्याज दर की जो आपकी दर है उसमें बढ़ोतरी को लेकर जो पिछले साल आपको आठ पॉइंट पंद्रह फीसदी जो मिला उसी अब बढ़ा दिया गया है। अब यानी कि तेईस चौबीस के लिए ब्याज दर में बढ़ोतरी का ऐलान कर दिया है।
तो आपको ब्याज दर कितना मिलेगा? कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के केंद्रीय न्यासी बोर्ड सीबीटी ने जो कर्मचारी भविष्य निधि ईपीएफ अकाउंट के लिए ब्याज दर का ऐलान कर दिया है। ईपीएफ ने करोड़ों कर्मचारियों के लिए मौजूदा वित्त वर्ष के लिए ब्याज दर में बढ़ोतरी की है। समाचार एजेंसी पीटीआई के अनुसार अब कर्मचारियों को पहले की तुलना में ज़ीरो पॉइंट एक ज़ीरो फ़ीसदी यानी कि ज़ीरो पॉइंट दस फ़ीसदी ज़्यादा आपको ब्याज मिलेगा। इसका मतलब है कि जो पहले आपको यानी कि पीएफ पर ब्याज जो मिलता था आठ पॉइंट पंद्रह फ़ीसदी यानी कि वो अब आपको आठ पॉइंट पच्चीस फ़ीसदी का फ़ायदा मिलेगा, यानी कि आठ पॉइंट दो पाँच प्रतिशत आपका ब्याज है वो आप यानी कि आपको मिलेगा। और जो आपकी बढ़ोतरी हुई है वो यानी कि ज़ीरो पॉइंट एक ज़ीरो आपकी यानी कि फ़ीसदी में बढ़ोतरी हुई है, यानी कि ज़ीरो पॉइंट दस फ़ीसदी की आपकी जो ब्याज दर है उसमें जो पीएफ का उसमें बढ़ोतरी हुई है। तो पिछले साल अट्ठाईस मार्च को ईपीएफओ ने जो कर्मचारी भविष्य निधि ईपीएफ के लिए आठ पॉइंट पंद्रह प्रतिशत ब्याज दर की घोषणा की थी, वही ईपीएफ ने वर्ष दो हज़ार बाईस के लिए आठ पॉइंट दस फ़ीसदी का ब्याज दर यानी कि बढ़ोतरी को लेकर घोषणा की। तो सीबीटी ने ब्याज दर में बढ़ोतरी का फैसला किया है और पीटीआई के मुताबिक ईपीएफओ के शीर्ष निर्णय लेने वाली निकाय central board of trustee CBT ने शनिवार को अपनी बैठक में जो ईपीएफ पर यानी कि आठ पॉइंट पच्चीस प्रतिशत जो ब्याज दर है वो देने का फैसला किया और सीबीटी के फैसले के बाद ईपीएफओ जो यानी कि जो अब कर्मचारी पेंशनर्स हैं उनको इस हिसाब से यानी कि पीएफ का ब्याज दर है वो गणना की जाएगी। तो सहमति के लिए वित्त मंत्रालय को भेजा जाएगा इसको लेकर यानी कि तो ईपीएफ ने जब घटाया था ब्याज तो मार्च दो हज़ार बाईस में जो ईपीएफ ने करीब यानी कि सात करोड़ कर्मचारियों के लिए 2021-22 के लिए ईपीएफ पर ब्याज दर को घटा करके चार दशक के सबसे निचले स्तर पर 8.1 प्रतिशत कर दिया था, जो कि 2020-21 में 8.5 प्रतिशत था और ब्याज दर में यह कटौती होने के बाद ईपीएफ का ब्याज दर उन्नीस सौ यानी कि सतहत्तर अठहत्तर के बाद इससे सबसे कम हो गया था और पिछ पिछले वर्ष की तुलना में अब की बार यानी कि और भी कुछ बढ़ोतरी देखी गई है और वित्तीय वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में ईपीएफ ब्याज दर आठ प्रतिशत था और वैसे कि बीस इक्कीस के लिए जो ईपीएफ ब्याज जमा में जो आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत ब्याज दर पर सीबीटी द्वारा मार्च 2021 में तय किया गया था, तो इस साल भी घटा था ब्याज। तो मार्च 2020 में भी ईपीएफ ने उन्नीस बीस के लिए भविष्य निधि जो पर डिपॉजिट पर ब्याज दर को घटाकर सात साल के निचले स्तर पर यानी कि आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत किया था और दो हज़ार उन्नीस अठारह उन्नीस के लिए आठ पॉइंट छः पाँच प्रतिशत जो यानी कि आपकी ब्याज दर की रेट थी। वैसे कि ईपीएफ ने ग्राहकों को 2016-17 में आठ पॉइंट छः पाँच प्रतिशत और सत्रह अठारह में आठ पॉइंट पाँच पाँच प्रतिशत ब्याज दर दी थी और वही दो हज़ार पंद्रह सोलह में ब्याज दर थोड़ी अधिक थी और आठ पॉइंट आठ प्रतिशत थी। इसके अलावा ईपीएफ ने दो हज़ार यानी कि तेरह चौदह के साथ ही दो हज़ार चौदह यानी कि पंद्रह में आठ पॉइंट सात पाँच प्रतिशत जो ब्याज दर है आपको दिया था। करीब यानी कि सात करोड़ कर्मचारी रजिस्टर है ईपीएफओ के अंदर। गौरतलब है कि ईपीएफओ प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले कर्मचारियों के लिए पीएफ अकाउंट में जो उसका ब्याज दर है उसके तहत दर का हर यानी कि साल में बढ़ोतरी को लेकर ऐलान करती हैं। कभी ब्याज दर अच्छा रहता है, कभी ब्याज दर में कमी भी देखी जाती है। तो कर्मचारी भविष्य निधि ईपीएफ यानी कि जो आपका जो बढ़ा है अब, तो कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के तहत करीबन के सात करोड़ कर्मचारी इससे जुड़े हुए हैं और ईपीएफ के ब्याज जो दर है वो तय करने के बाद वित्त मंत्रालय को अंतिम फैसला यानी कि लिया जाता है वित्त मंत्रालय के द्वारा, उसके बाद यानी कि लागू किया जाता है। तो कर्मचारी भविष्य निधि खाते पर ब्याज दर जो आपकी बढ़ाने को लेकर वित्त मंत्रालय को यानी कि भेजा गया है और इकतीस मार्च तक आपको इसका फायदा मिलेगा। तो इस तरह की आपके लिए यानी कि खबर होने वाली है आपकी जो ब्याज दर है पीएफ की बढ़ोतरी को लेकर। तो ईपीएस को लेकर फिलहाल कोई भी बढ़ोतरी को लेकर फैसला नहीं किया गया है। EPS pension बढ़ोतरी का फैसला फिलहाल लंबित है, जिसको लेकर चर्चाएं हो रही है और एनएससी की टीम के द्वारा संघर्ष भी जारी है और अनिश्चितकाल हड़ताल और भूख हड़ताल को लेकर सरकार ने यानी कि जो कर्मचारी पेंशनधारक उनको यानी कि जो मांगों के अनुसार कर्मचारियों ने सरकार को भी चेतावनी दी है कि सरकार जल्द से जल्द पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर फैसला करे। तो फिलहाल सरकार से कोई भी पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर फैसला जारी नहीं हुआ है। अनुमान किया जा रहा है कि आठ हज़ार पाँच सौ रुपये तक आपकी पेंशन की बढ़ोतरी हो सकती है। बीस हज़ार रुपये का लिमिट लागू होता है। तो वर्तमान में फिलहाल कोई भी लिमिट बढ़ोतरी को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने भी घोषणा नहीं की है।